बात होगी आज transformer की। एक्चुअली में transformer मीन्स वो जो सामने घर के रखा रहता है वो वाला नहीं, वही वाला है, उसकी working की बात होगी। उसके हाँ देख के आए थे ना, हैं तो चलिए छोड़िए, नहीं उसके अंदर थोड़े हमको देखना है। शॉर्ट सर्किट में उसके ऊपर की बॉडी थोड़े गल गई है, मतलब ऊपर की बॉडी देख के आना, कभी किसी दिन उसके बारे में बात करेंगे, अभी नहीं बात कर रहे हैं। देखो <clears throat> हमें क्या होता है कि हमको अलग-अलग जगह पर अलग-अलग वोल्टेज चाहिए, ठीक है। हमको पावर हाउस में इलेक्ट्रिसिटी बनाई, उसको आपके घर तक भेजनी है। पावर हाउस आपके घर के बीच दूरी हो सकता है सौ किलोमीटर हो, हो सकता है पाँच सौ किलोमीटर हो, ठीक है। तो ज़्यादा दूरी अगर जाएगी तो हम ये डिसाइड करते हैं कि ज़्यादा वोल्टेज की करंट भेजें या ज़्यादा, मतलब ज़्यादा वोल्टेज की भेजें या ज़्यादा करंट भेजें, वोल्टेज ज़्यादा कर दें या करंट ज़्यादा कर दें। तो वोल्टेज ज़्यादा कर दें, करंट ज़्यादा कर दें, मतलब अगर हम वोल्टेज ज़्यादा कर देते हैं तो आपने पावर का फॉर्मूला पढ़ा है वी इंटू आई. अगर वी आई को वी अपान आर लिखते हैं, आई क्या होता है, तो वी अपान आर लिखेंगे तो पावर का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर अपान आर. अगर वी बराबर क्या होता है I R, तो अगर ये आई स्क्वायर are, तो पावर के दो फार्मूले होते हैं, एक वी स्क्वायर अपान आर, एक आई स्क्वायर इंटू आर. यानी अगर हम करंट ज़्यादा कर देंगे तो पावर का लॉस जो होगा वो आई स्क्वायर इंटू आर होगा। अगर वोल्टेज ज़्यादा कर देंगे तो वी स्क्वायर अपान आर होगा। तो किसमें लॉस ज़्यादा लग रहा है, इसमें लॉस ज़्यादा लग रहा है, इसलिए हम ज़्यादा हाई वोल्टेज की करंट आपके यहाँ भेजते हैं। लेकिन आपके यहाँ घर में जो एपरेटस लगे हैं उसी वोल्टेज को आप यहाँ सप्लाई कर दें तो दिक्कत होगी, तो वोल्टेज को कम भेजना पड़ता है, ठीक है। अच्छा, ज़्यादा करंट भेजें और ज़्यादा वोल्टेज भेजें, दोनों का मतलब क्या है? ज़्यादा करंट भेजें मतलब हमने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स भेजे हैं, ठीक है, ज़्यादा इलेक्ट्रॉन भेजे हैं उसको करंट को ले जाने के लिए। एक मिनट, अब हमने दो हज़ार इलेक्ट्रॉन भेजे, जाओ ये काम करके आओ, अब वो एक ही रोड पे चले जाएंगे तो आपस में लड़ेंगे ना। अच्छा, हमने क्या, ठीक है दो हज़ार इलेक्ट्रॉन ही भेजे, हमने दस इलेक्ट्रॉन भेजे, उनको एनर्जी ज़्यादा कर दी, ज़्यादा एनर्जी दे के भेजे, तो ज़्यादा एनर्जी दे के भेजे सौ इलेक्ट्रॉन, जो दो हज़ार इलेक्ट्रॉन काम कर रहे थे, जल्दी जल्दी काम कर रहे थे, जाओ आओ जाओ आओ फटाफट काम कर रहे थे, तो यहाँ वोल्टेज ज़्यादा हो गया, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कम कर दिए, लेकिन हर इलेक्ट्रॉन की एनर्जी ज़्यादा कर दी। और ये एक्सपेक्ट किया कि जितना चक्कर एक हज़ार इलेक्ट्रॉन लगाते हैं उतने ही टाइम में सौ इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा लें, तो उतनी करंट बन गई ना। तो हम हाई वोल्टेज की करंट भेजते हैं कहाँ से, पावर हाउस से आपके घर तक, और आपके घर में वोल्टेज को कम कर देते हैं, कम करना पड़ता है। अब घर में वोल्टेज आ गया दो सौ बीस वोल्ट घर के अंदर आ गया। अब घर के अंदर टीवी को सौ वोल्ट चाहिए, हमारे मोबाइल चार्जर को पाँच वोल्ट चाहिए, किसी अपरेटस को बीस वोल्ट चाहिए, तो उसको दो सौ बीस नहीं दे सकते ना, तो हमको उसके अंदर भी एक transformer लगाना पड़ेगा। तो transformer का काम क्या होता है, हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज में कन्वर्ट करना या लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज में कन्वर्ट करना। एसी करंट ही रहती है, एसी को नहीं चेंज करता, एसी एसी रहेगी, लेकिन ये वोल्टेज को कम ज़्यादा कर देता है। तो सबसे पहले लिखिए transformer के लिए, a transformer is an electrical device, Transformer is an electrical device which converts, which converts, which converts alternating current at low voltage into current at high voltage, which converts alternating current at low voltage into high voltage and vice versa. Transformer एक वैद्युत यंत्र है, जो भी आप लिखें, जिसकी सहायता से हम प्रत्यावर्ती वोल्टेज को, हाई वोल्टेज को लो में और लो को हाई में कन्वर्ट करते हैं। ठीक है, अब देखिए जो लो को हाई में करेगा उसको हम स्टेप अप transformer कहते हैं। तो लिखिएगा which the transformer which convert low voltage to high voltage, low voltage to high voltage, high voltage भी लिख दिया हमने। इसको कहते हैं that is called step up transformer, step up transformer. देखिए एक्चुअली में ये फार्मर जो होता ना, ना तो ये फार्मर है ना तो ये फॉर्मर है, ये है आपका फॉ, ये वाला होता ना ऐसे, ये जैसे एक होता है पाल, एक होता है पोल, एक होता है पॉल, जो नहीं वो जो वो लिखते हैं, ये, ये, ये पी बन, ए, Hindi में लिखे दे रहे हैं, ये बनता है ना ऐसे, तो ये फॉर्मर है ये। ठीक है, तो ये आप ना पढ़िएगा, नहीं बोल सकते हैं transformer, तो कोई दिक्कत नहीं, सामने वाला क्या जाने आप बोल क्या रहे हो, लिख वही रहे हो, और लिख भी दोगे F A R M E R तब भी समझने वाला समझ जाएगा आप कह क्या रहे हो, समझ समझाते हैं। अगर आप किसी को why are you, I am fine कह रहे हो, why are you, तो आधी अंग्रेजी हम लोग तो अपने आप सेंस से समझ जाते हैं कहना क्या चाहता है। ठीक है, और the transformer which convert high voltage to low voltage, low voltage that is called step down transformer, step down transformer. तो जो लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज में कन्वर्ट करता है, अभी करंट की हम बात नहीं बता रहे हैं क्योंकि करंट भी चेंज होनी है, वो जब हम कोई टॉपिक बीच में आएगा तब हम बात करेंगे। तो जो लो को हाई में कन्वर्ट करता है वो स्टेप अप, जो हाई को लो में करता है वो स्टेप डाउन। तो ये तो है transformer क्या होता है, ठीक है, कितने टाइप के होते हैं, अब ये किस Principle पे काम करते हैं, तो इनका Principle लिखिए। ये काम करते हैं इंडक्शन, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। तो इसका लिखिए principle, it works on the principle of mutual induction, it works on the principle of mutual induction, कैसे? हम करते क्या हैं कि मान लिया हमने एक आयरन कोर लिया, देखिए इधर हमने एक आयरन कोर लिया, ये आयरन कोर है, ये आयरन कोर है, थोड़ा बड़ा बना दीजिए, ये हमने एक आयरन, मतलब ये आयरन की पत्ती है नहीं, ऐसे एक तरीके से ये आयरन कोर लिया और हमने क्या किया, यहाँ से यहाँ पर हमने एक इस प्रकार से कॉयल लगाई और ये एक ही कोर है, ठीक है, और यहाँ भी हमने एक कॉयल लगाई, ये कोर लगाई। यहाँ पे हमने क्या किया, अल्टरनेटिंग करंट को इनपुट कर दिया। क्या कर दिया, इनपुट कर दिया। अब इनपुट करेंगे तो अल्टरनेटिंग करंट है ना, अल्टरनेटिंग करंट कैसी होती है, जिसकी वैल्यू लगातार चेंज होती रहती है। आप जानते हैं जब करंट इसमें फ्लो होगी, इसमें जब करंट फ्लो होगी तो इसमें एक मैग्नेटिक फील्ड बनेगा, ये कॉयल है ना सोलेनाइड, तो इसमें एक मैग्नेटिक फील्ड बनेगा, ऐसे ऐसे बनेगा ना, और ये मैग्नेटिक लाइंस क्या होंगी, दूसरे transformer में ऐसे पास होंगी, ऐसे पास होंगी। बहुत अच्छा डायग्राम नहीं बन रहा है, हम बस बाद में दोबारा फिर बनाएंगे, लेकिन दोबारा भी ऐसे ही बनेगा, ऐसा नहीं अच्छा बन जाएगा। तो ये मैग्नेटिक लाइन दूसरे से पास होंगी, ठीक है। ये दोनों कपल्ड कहा कहलाती है। कपल्ड का मतलब ये होता है कि कपलिंग कहा जाता है, नहीं तो दो चीज़ें जोड़ दी जाएं उसको कपलिंग कहा जाता है, ठीक है। तो इसमें जब कोई चेंज होता है तो वो चेंज ये सेंस करता है, ये वाली जो कॉइल सेंस करती है, तो जैसा इसमें चेंज होगा वैसा ही उसमें चेंज होगा। तो वहाँ से आप अपने वोल्टेज को आउटपुट ले लेते हैं। अब कैसे नंबर ऑफ टर्न्स कम ज़्यादा होंगे बाद में बात करेंगे। तो यहाँ पर आपको आउटपुट वोल्टेज मिलेगा, आउटपुट वोल्टेज मिलेगा, ठीक है। तो इस कंसेप्ट को क्या कहते हैं कि एक कॉइल में कोई चेंज हो, उसका मैग्नेटिक फील्ड दूसरे कॉइल से पास हो, इस कंसेप्ट को क्या कहा जाता है फिजिक्स में, म्यूचुअल इंडक्शन। तो यानी म्यूचुअल इंडक्शन पर बेस्ड है। तो क्या लिखा, it works on the principle of mutual induction, अन्योन्य प्रेरण पर आधारित ये है। क्या इसमें होता है, लिखिए, when, when a changing current is passed through one of the coil, when the changing current pass through one of the coil, जब किसी एक कुंडली से एक प्रत्यावर्ती धारा बहती है तो उसमें एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, वो चुंबकीय क्षेत्र दूसरे कुंडली से गुजरता है और दूसरी कुंडली में भी एक, अ, प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। लिख लेंगे ना, when a changing current is passed through one of the coil then and induced EMF is developed in other coil, other coiled नहीं, other coil, induced EMF is developed in the other coil तो ये तो हो गया इसका Principle, ठीक है, कि किस Principle में काम करता है। अब ये काम कैसे करता है जरा समझने की कोशिश करिए, इसकी वर्किंग क्या है, उसी वर्किंग के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। देखो ध्यान से, डायग्राम ऐसे ठीक है ना, समझ में तो आ ही रहा होगा क्या हो रहा है। हमने माना कि ये प्राइमरी कॉइल है और ये सेकेंडरी कॉइल है, ये प्राथमिक कुंडली है, वो द्वितीय कुंडली है। इसमें नंबर ऑफ टर्न्स एनपी है, इसमें नंबर ऑफ टर्न्स एनएस है। हम इसकी बात कर रहे हैं। जब इसमें कोई करंट पास होती है तो करंट की वजह से इसमें एक मैग्नेटिक फील्ड डेवलप हो जाता है और एक इंड्यूस्ड ईएमएफ डेवलप होता है। तो जब करंट फ्लो होगी तो इसमें एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होगा। ये कॉइल है ना, सोलेनाइड के अंदर मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला क्या होता है, ये सोलेनाइड है ना एक तरीके से, बी बराबर mu naught N I. I आप चेंज कर रहे हो ना, क्योंकि अल्टरनेटिव करंट है, तो आई चेंज हो रहा है तो बी चेंज हो रहा है, बी बोले तो मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रहा है। तो हम कहेंगे देखो पहले में फ्लक्स चेंज हो रहा है और जितना पहले में हो रहा है उतना ही दूसरे में चेंज हो रहा है, क्योंकि वही मैग्नेटिक लाइंस वहाँ से भी पास हो रहे हैं। ये मान के चल रहे हैं कि जितनी मैग्नेटिक लाइंस इसमें है वो सब यहाँ पर इसे गुजर रही हैं। तो पर लिखिए working, working let NP is the number of turns in primary coil, let NP be the number of turns in primary coil, इसको एन वन एन टू ही मान सकते हैं। एन एन एस मतलब एस केवल indicate for the secondary, N S is the number of turns in secondary coil. N क्या भूल गए, N P number of turns in primary coil, in primary coil, and N S is number of turns in secondary coil. ठीक है, तो अब इसमें करंट फ्लो हो रही है, अल्टरनेटिंग करंट फ्लो हो रही है, ठीक है। तो इंड्यूस्ड ईएमएफ लिखिए, when the alternating current flows in the primary coil, when the alternating current flows in the primary coil, जब आप अल्टरनेटिंग करंट बोल देते हैं तो आप ये बोल देते हैं कि करंट चेंज हो रही है, ये अपने आप समझ जाते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड भी वहाँ चेंज हो रहा होगा, या आप समझ जाते हैं कि फ्लक्स चेंज हो रहा होगा, ठीक है। क्या लिखा, alternating current flows in the primary coil, then induced EMF, induced EMF in the primary coil, in the primary coil. देखो हमको यहाँ लिखाना चाहिए था कि स्टेप अप में कॉइल कैसे बनाई जाती है, नंबर ऑफ टर्न बढ़ाएँ घटाएँ, वो बाद में हम बात करेंगे, जानबूझ के अभी नहीं कर रहे हैं। तो इंड्यूस्ड ईएमएफ को हम फिलहाल ईपी लिख दें, स्मॉल लिखें कैपिटल लिखें, चलिए स्मॉल लिख देते हैं, ईपी लिख दें। क्या फॉर्मूला होता है इंड्यूस्ड ईएमएफ का? फार्मूला फैराडे साहब दे गए थे, क्या होता है, Minus N delta phi B upon delta T, ठीक है। तो जाएगा माइनस एन, एन बोले तो N P D phi B upon D T, delta की जगह डी लिख दिया है, डेल्टा एवरेज वैल्यू देता है और डी इंस्टेंटेनियस वैल्यू देता है, ठीक है। अच्छा, जब ये इंड्यूस्ड ईएमएफ क्रिएट होगा, इसमें, इसमें मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होगा, तो ये मैग्नेटिक लाइंस इससे पास होंगी। क्यों? क्योंकि ये जो आपने ये लपेट रखा है ना, ये, ये किस पे किया है? ये कोर मटेरियल है। ये क्या है? जिसके ऊपर आपने लपेटा है उसको कहते हैं कोर मटेरियल, कोर मटेरियल। और ये जो कोर बनाया जाता है ये आपका काहे का बनाया जाता है? स्टील का नहीं बनाया जाता है, ये आपका कोर जो होता है वो सॉफ्ट आयरन का बनाया जाता है। सॉफ्ट आयरन जो होता है वो फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस होता है। फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस क्या करता है? वो मैग्नेटिक लाइंस जो उसमें होती हैं उनको अपनी ओर खींचता है। अगर अगल बगल की भी मैग्नेटिक लाइंस होंगी उनको भी अपने अंदर <clears throat> कर लेगा और उन लाइंस को इससे पास होने देगा, ठीक है। अब आप कहेंगे स्टील का बना दो इसका, कोई दिक्कत नहीं, स्टील का भी बना सकते हैं आप, लेकिन स्टील भी भयंकर फेरोमैग्नेटिक होता है, वो भी यही काम करता है, लेकिन एक लग-, लफड़ा होता है। यहाँ पर जो करंट फ्लो हो रही है वो कैसी फ्लो हो रही है? अल्टरनेटिंग। तो इसमें एक, एक बार मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगा, फिर जीरो होगा, फिर रिवर्स डायरेक्शन में जाएगा, फिर जीरो होगा, यही होना है ना। लेकिन स्टील क्या होता है, ये परमानेंट मैग्नेट बना देता है। अगर एक बार मैग्नेटिक फील्ड बन गया तो जीरो नहीं हो पाएगा ना, तो इसलिए हम यहाँ स्टील का इस्तेमाल नहीं करते, ये हम काहे का करते हैं, सॉफ्ट आयरन का करते हैं। तो ये फेरोमैग्नेटिक होता है, तो जितना मैग्नेटिक फील्ड यहाँ से निकला वो पूरा पूरा सेकेंडरी से पास होगा, क्योंकि वो अपने, अपने अंदर भर लेगा, और चूँकि सेकेंडरी भी उसी के ऊपर लिपटी हुई है तो अपने आप सेकेंडरी पे पास कराएगा, ठीक है। अब लिखिए, as secondary coil, as secondary coil is wound, secondary coil is wound on the same core material, चूँकि द्वितीय कुंडली भी उसी कोर, क्या क्या कहेंगे हम, वो देख लीजिए उसमें क्या लिखा है, उसी लिपटी है, अतः secondary, so the induced EMF in the secondary coil, induced EMF in the secondary coil, secondary coil ES is equal to minus NS, phi same होगा, जितना फ्लक्स इसमें बना हुआ है मैग्नेटिक फील्ड वही फील्ड यहाँ से गुजर रहा है, तो NS D phi B upon D T, ठीक है।
ठीक है, अब देखो ध्यान से, दोनों को कंपेयर कर दो। So E S upon E P क्या हो जाएगा, N S upon N P. Actually में ई एस ई पी क्या है, इंड्यूस ई एम एफ है ना, मतलब इंड्यूस ई एम एफ क्या होता है, वोल्टेज होता है ना, पोटेंशियल डिफरेंस होता है ना। तो इसको हम लिख सकते हैं V S upon V P भी लिख सकते हैं। इसको हम स्मॉल are से डिनोट करते हैं, इसको कहते हैं ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो। ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो शायद Hindi में परिणमन अनुपात है, परिणमन वर्ड है, देखो जरा। अब देखिए, अब अगर आपको वोल्टेज बढ़ाना है, वोल्टेज बढ़ाने के लिए कौन सा लगाते हैं transformer, स्टेप अप। तो for step up transformer, for step up transformer, step up transformer, देखो दो तरीके से समझिएगा। आपको वोल्ट वी एस ज़्यादा चाहिए ना, आउटपुट वोल्टेज ज़्यादा चाहिए, तो एन एस ज़्यादा होना चाहिए। मतलब number of turns in secondary coil should be number of turns in primary coil, यानी सेकेंडरी कॉइल के नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा होने चाहिए। अब दो तरीके से समझिए, सावधान। देखो ये है प्राइमरी कॉइल और ये है सेकेंडरी कॉइल, है ना। इतने में प्राइमरी कॉइल है और इतने में ही सेकेंडरी कॉइल है। अब प्राइमरी कॉइल में नंबर ऑफ टर्न्स ऐसे आपने कॉइल लगाए और सेकेंडरी कॉइल में भी ऐसे नंबर ऑफ टर्न्स लगाए, क्योंकि जितने में यहाँ मैग्नेटिक फील्ड बनेगा ना उतना ही तो यहाँ से गुजरेगा। अगर ज़्यादा इसको बड़ी बना दोगे तो ये लाइंस बाहर निकल जाएंगी, ठीक है। तो हम करते क्या हैं, हमको ये तो एरिया सेम हो गया, ये लेंथ तो सेम हो गई, और इसमें नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा चाहिए, इसमें नंबर ऑफ टर्न्स कम चाहिए। तो हम क्या करते हैं, प्राइमरी में नंबर ऑफ टर्न्स कम चाहिए और सेकेंडरी में नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाने हैं। तो हम करेंगे क्या, सेकेंडरी कॉइल को नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाने के लिए उसकी पतला कर देते हैं, उसको पतला कर देते हैं। तो पतले करने से क्या होता है, इसमें नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ जाते हैं उतने में, ठीक है। तो सेकेंडरी कॉइल में नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा होते हैं तो उसका जो कॉइल होता है वो हम उसको हम पतला करते हैं, जबकि ये नुकसानदायक है। कॉइल को अगर हम पतला कर देंगे तो रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा, लेकिन हमारी मजबूरी वहाँ पर होती है। भाई मोटा वायर आप लगाओगे तो एक लिमिट के बाद मोटा भी नहीं कर सकते वायर, इतना मोटा मोटा वायर लगा दोगे उसमें transformer में। आपको एक हज़ार टन चाहिए, इतने बड़े यहाँ से लेकर के बड़े चौड़ा transformer रखा हुआ है, क्योंकि सेकेंडरी कॉइल में नंबर ऑफ टर्न ज़्यादा चाहिए तो मोटा वायर लगा दिया वो रस्से की तरह, तो इसमें रेजिस्टेंस तो बढ़ जाता है, लेकिन हमारा प्रैक्टिकल जो तरीका है ना, प्रैक्टिकली उस transformer को रखना भी तो है हमको उस पब्लिक प्लेस में। तो ये आपका स्टेप अप transformer होता है। दूसरा for step down transformer, for step down हमको वोल्टेज कम चाहिए, क्यों? क्योंकि 11000 वोल्ट आपके घर में 220 वोल्ट में कन्वर्ट करना है। स्टेप डाउन transformer, न, अब देखिए वोल्टेज कम करना है ना, वीएस वोल्टेज कैसा होना चाहिए, कम होना चाहिए वीपी से। तो वीएस कम बोले तो न्यूमरेटर कम, यानी कि यहाँ पर number of turns in secondary should be less than number of turns in primary, इसमें नंबर ऑफ टर्न्स कम होने चाहिए। ठीक है, नोट करिए। तो यहाँ पर आर की वैल्यू क्या होगी, ग्रेटर देन वन हो जाएगी, और यहाँ पर आर की वैल्यू कितनी होगी, लेस देन वन हो जाएगी। यानी अगर आपसे कहा जाए कि भाई what, what is the transformation ratio in the step up transformer, तो greater than one, transformation ratio in the step down less than one. अब देखो हमको स्टेप जरा ध्यान से समझिएगा, अब यहाँ पर एक बढ़िया सी बात आ रही है, सावधान। हमें स्टेप अप में क्या करना है, वोल्टेज को बढ़ाना है, यानी यहाँ वोल्टेज ज्यादा करना है और यहाँ वोल्टेज उसकी तुलना में कम होता है। अच्छा, जहाँ पर वोल्टेज ज्यादा होता है वहाँ करंट क्या होती है, कम हो जाती है, यानी यहाँ करंट कम होगी और यहाँ करंट ज्यादा होगी, यहाँ करंट ज्यादा होगी। स्टेप अप की बात मैं कर रहा हूँ, यहाँ करंट ज्यादा होगी, यहाँ नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा होंगे, तो उनको मोटी मोटी सड़क चाहिए, ज्यादा लोग रहते हैं, तो ये वाला कॉइल कैसी हो जाती है, मोटी हो जाती है, नहीं समझे, नंबर ऑफ टर्न्स कम हो जाते हैं। यहाँ नंबर ऑफ टर्न ज़्यादा चाहिए तो हमको तार कैसा करना पड़ता है, पतला, क्योंकि यहाँ करंट कैसी है, कम है करंट, वोल्टेज ज़्यादा है ना, मतलब हाई एनर्जी का एक आदमी दौड़ रहा है सड़क पे, तो कहें पतले में दौड़ो, क्या दिक्कत है, कहें हम रेसर कार लाए हैं, रेस करेंगे, हमने एक पतली कार के बराबर एक सड़क बना दी, वह दौड़ो पाँच सौ की रफ्तार से, क्या दिक्कत, कितने आदमी दौड़ रहे हैं, एक आदमी। यहाँ पर साइकिल से दौड़ने वाले थे, साइकिल पाँच सौ साइकिलों दौड़ेंगे, तो हमने मोट बड़ी सी सड़क बना दी। तो इसमें करंट ज़्यादा होती है, वोल्टेज इसका कम होता है, स्टेप अप की बात मैं कर रहा हूँ, और हमको उसका वोल्टेज बढ़ाना होता है तो वहाँ करंट कम हो जाती है, तो वो तार पतला कर देते हैं, ये तार मोटा कर देते हैं। जहाँ करंट ज़्यादा है वहाँ हमको तार मोटा करना है। अब आप कहेंगे यहाँ भी तार मोटा कर दो तो, तो और अच्छी बात है, और रेजिस्टेंस कम हो जाएगा, लेकिन प्रैक्टिकली वो चीज़ बहुत दिक्कत होगी ना। तो ये स्टेप अप की बात है। जरा स्टेप डाउन में चाहिए। स्टेप डाउन में क्या होता है, हमको यहाँ वोल्टेज को कम करना होता है, नहीं समझे, और करंट यहाँ पर ज़्यादा होती है। तो अब आपको आउटपुट में वोल्टेज कम चाहिए, वोल्टेज कम चाहिए तो नंबर ऑफ टर्न्स भी कम चाहिए, तो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा जाएँगे, करंट ज़्यादा हो जाएगी, तो तार कैसा चाहिए, तो वहाँ मोटा तार यूज़ कर देते हैं। ठीक है, दोनों तरीके समझ में आ गया। ठीक है, वोल्टेज बढ़ाने के लिए ज़्यादा नंबर ऑफ टर्न चाहिए, वोल्टेज घटाने के लिए कम चाहिए, तो कम चाहिए तो तार को हम मोटा कर देंगे क्योंकि करंट ज़्यादा जा रही है वहाँ पर। समझ में आई बात? तो ये आपका स्टेप अप और स्टेप डाउन का कंसेप्ट है। अब ये अगर मान लें कि हम आइडियल transformer यूज कर रहे हैं, for ideal transformer, for ideal transformer, आइडियल transformer का मतलब होता है कि जितनी एनर्जी वो इनपुट में लेके आया है उतनी एनर्जी वो आउटपुट में हमको देगा। यानी इनपुट पावर, पावर एनर्जी क्या कहेंगे, इनपुट एनर्जी, ये पावर कहेंगे। इनपुट पावर, हमको पावर चाहिए ना, is equal to output power. Input power, power का फॉर्मूला क्या होता है? अब डब्ल्यू आर टी ना बनाना, मैकेनिक्स नहीं पढ़ा रहे हैं। इलेक्ट्रिसिटी में पावर का फॉर्मूला क्या होता है? We into आई। तो इनपुट में प्राइमरी कॉइल होती है, यानी V P into I P is equal to V S into I S. अब प्रैक्टिकली समझिएगा, आप स्टेप अप transformer में एस बढ़ा देते, वोल्टेज बढ़ा देते हैं ना भाई, जब ये दोनों का मल्टीप्लाई सेम आना चाहिए। अगर यहाँ पर वी एस को बढ़ाओगे तो I S कम होगा, ज़्यादा हो जाएगा, अपने आप कम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम V S upon V P निकालें तो क्या निकलेगा, I P upon I S. Disturb ना किया करिए क्लास को, उतना ही ठीक है जितना ज़रूरी है। तो बाई इक्वेशन वन, जो पहले वाला इक्वेशन वन देख लीजिएगा, बाई इक्वेशन वन, वहाँ आपने क्या देखा था, V S upon V P is equal to N S upon N P is equal to I P upon I S हो जाएगा ना, उल्टा, ये उल्टा होगा ना, यहाँ पर I P ऊपर होगा, इज इक्वल टू आर। तो ये रिजल्ट आया, ठीक है। अब आपको स्टेप और स्टेप डाउन की एग्जैक्ट डेफिनेशन आएगी। देखो स्टेप अप transformer क्या होता है और स्टेप डाउन क्या होता है, अभी तो बता दिया हमने, वोल्टेज बढ़ा देता है। अब सावधान सुनिए ध्यान से, स्टेप अप transformer क्या करता है, क्या होता है स्टेप अप, बोले कितनी बार बताओगे, अब मेन डेफिनेशन अब आ रही है। देखो स्टेप अप क्या करता है, वोल्टेज को बढ़ा देता है, तो करंट, यहाँ वोल्टेज तो करंट ज़्यादा होती है, यानी ये लो करंट की, सॉरी लो वोल्टेज की हाई करंट को हाई वोल्टेज की लो करंट पे कन्वर्ट कर देता है। स्टेप अप क्या करता है, the current at low voltage and high, क्या the current at the low voltage and high current is converted into high voltage and low current. इसमें वोल्टेज बढ़ता है और करंट कम हो जाती है। स्टेप डाउन में क्या होता है, वोल्टेज कम हो जाता है ना, तो करंट ज़्यादा होती है। तो स्टेप डाउन क्या करेगा, स्टेप डाउन क्या करेगा, ये हाई वोल्टेज को लो में करता है ना, तो हाई वोल्टेज की लो करंट को लो वोल्टेज की हाई करंट पे कन्वर्ट करता है। समझ में आई बात? हाई वोल्टेज लो करंट का मतलब वोल्टेज हाई है लेकिन करंट कम है। बोले ये तो मतलब मुझे वैसे समझ में आता है, इंग्लिश इतनी तो आती, इंग्लिश मीडियम के हम लोग हैं। वोल्टेज हाई मतलब इलेक्ट्रॉनों को हमने ज़्यादा एनर्जी दे रखी है, लेकिन इलेक्ट्रॉनों की संख्या हमने कम कर रखी है। यानी यहाँ पांडव होते हैं स्टेप अप में, पाँच हाई वोल्टेज के करंट कम है, नंबर ऑफ पर्सन कम है लेकिन वोल्टेज हाई है, एनर्जी हाई है। और स्टेप डाउन में हमने क्या करा है, कौरव हैं कि वोल्टेज कम है लेकिन सौ ही है, कुछ नहीं करना, ओ करके तरिया ले तो सामने वाला भाग जाए। <laughs> भाई जहाँ कुछ नहीं करना, कहें तुम दौड़ा हम चिल्ला ओ, अब वो अलग की बात है कि वो चिल्लाते रहे उधर से, भगवान कृष्ण ने गड़बड़ कर दिया, सब उड़वा दिया जाकर, इतना वोल्टेज हाई कर दिया कि उनका वोल्टेज समझ में नहीं आया। समझ में आया? High voltage low current, low voltage high current क्या होती है? जहां पर वोल्टेज हाई है करंट लो है, यानी वहां इलेक्ट्रॉनों की संख्या कम है, लेकिन जो है इलेक्ट्रॉन उनकी एनर्जी ज़्यादा है। वो एनर्जी ज़्यादा मतलब उनका जो वाइब्रेशन हो रहा है ना अल्टरनेटिंग में, वो बहुत स्पीड से हो रहा है, काम उतना ही कर रहे हैं। वो एक सेकंड में पचास, पचास इलेक्ट्रॉन एक सेकंड में एक वाइब्रेशन करते हैं, तो कुल कितने वाइब्रेशन हो गए? पचास। पचास इलेक्ट्रॉन एक सेकंड में एक वाइब्रेशन करते हैं, तो कुल वाइब्रेशन कितने हो गए? पचास। और यहाँ एक इलेक्ट्रॉन एक सेकंड पचास वाइब्रेशन करता है, हो गए पचास। तो यहाँ पर जो एक इलेक्ट्रॉन था पचास वाइब्रेशन कर रहा था, यानी उसका वोल्टेज हाई था, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कम थे, यानी करंट कम थी। वहाँ पचास इलेक्ट्रॉन थे, वोल्टेज लो था, धीरे धीरे अपना ऑसिलेट कर रहे थे, लेकिन करंट ज़्यादा थी। लॉजिक समझ में आया? करंट ज़्यादा होगी तो रजिस्ट उसको ज़्यादा पाथ चाहिए, तो उसको मोटा वायर चाहिए, और वोल्टेज ज़्यादा होगा तो कम इलेक्ट्रॉन, कोई दिक्कत नहीं, पतले वायर से काम चल जाएगा। तो ये तो हो गया ट्रांसफॉर्मेशन का मेन कंसेप्ट। अगर हंड्रेड परसेंट आपको इफिशियंसी चाहिए तो ये कॉन्सेप्ट फॉलो होना चाहिए, ठीक है। लेकिन कुछ न कुछ कमी होती है, तो लिखिए एनर्जी लॉसेज इन transformer. देखिए transformer में कितनी प्रकार की एनर्जी लॉस होती है। नंबर वन लिखिए copper loss. Copper, copper loss मतलब ये नहीं होता चोर कॉपर चुरा ले जाते हैं उसके अंदर का, बोले कॉपर लॉस मतलब बोले वाइंडिंग होती है। अभी कुछ आया था कि चार दो सौ चालीस transformer चोरी हो गए, चोरी हो गए, transformer चोरी हो गए, बहुत बड़ी बात है। यहाँ प्लेन चोरी करके ले गए, अमेरिका से कोई प्लेन चोरी करके ले गया, प्लेन चुरा ले गया, <laughs> पता नहीं प्लेन कैसे। यहाँ, यहाँ हम लोगों के यहाँ तो चोर शहर में घुसता है तो मालूम हो जाता है पुलिस को कि फलां शहर में दो चोर घुसे, बड़े चोरी न किए हों। कॉपर लॉस का मतलब यहाँ रेजिस्टेंस की वजह से है। देखिए क्या होता है, चूंकि हम जब इसमें करंट फ्लो करते हैं तो हीट जनरेट होती है, हीट जनरेट की वजह से वो एनर्जी लॉस होती है, उसको हम कॉपर लॉस कहते हैं, ठीक है। तो उसको मिनिमाइज कैसे करें हम, तो उसमें कुछ नहीं है, हम लो, हम क्या करना पड़ेगा हमको, आप जानते हैं पावर, पावर का लॉस किस तरीके से होता है, आई स्क्वायर इंटू आर। तो हम क्या करें, हम आई को या तो कम कर दें, तो आई को कम कर दें मतलब करंट फ्लो ही ना कराएं, स्विच ऑफ कर दें, ना ससुरा बहेगा करंट, ना होगा रेजिस्टेंस। तो अब आर को कम ज़्यादा करना पड़ता है ना, तो आर को कम करने के लिए क्या करते हैं हम, भाई थिक वायर लगा दें, थिक वायर लगा दें, कॉपर ऑलरेडी हम लगाते हैं, और उससे बढ़िया हम क्या कर, क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो यानी कुल मिलाकर कॉपर लॉस के लिए हमको उसका रेजिस्टेंस कम करना पड़ता है, उसके लिए हम थिक वायर का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। दूसरा है फ्लक्स लीकेज, फ्लक्स लॉस भी कहते हैं, फ्लक्स लॉस या फ्लक्स लीकेज भी कहते हैं।
स्पेलिंग यही होती है ना, L E A K leak as. देखो फ्लक्स लीकेज क्या होता है। हम जब यहाँ वाइंडिंग करते हैं तो प्राइमरी कॉइल होती है, सेकेंडरी कॉइल होती है। अभी हमने कहा कि जो हम कोर मटेरियल लेते हैं वो काहे का लेते हैं, सॉफ्ट आयरन का लेते हैं ना, और ये फेरोमैग्नेटिक होता है। ये कैसा होता है, फेरोमैग्नेटिक होता है। फेरोमैग्नेटिक मतलब इसमें जितनी मैग्नेटिक फील्ड होंगी वो दूसरे से सब पास होंगी, ऐसे पास होंगी ना, ये ऐसे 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 पास बताया ना हमने, ऐसे ऐसे पास होंगी। लेकिन ये बताइए मैग्नेटिक फील्ड तो कुछ ऐसे बनेगा ना, ऐसे, तो ये ऐसे जो बनेगा ये वाला भी तो होगा मैग्नेटिक फील्ड, तो वहाँ पहुँच ही नहीं पाएगा। तो ये वाला मैग्नेटिक फील्ड क्या करेगा, वो उसमें पहुँचेगा नहीं। जब पहुँचेगा नहीं तो वो उसको सेंस नहीं करेगा, तो ये लॉस हो जाएगा ना। नियम ये है अगर पाँच हज़ार मैग्नेटिक फील्ड बनी है तो पाँचों हज़ार वहाँ पहुँचनी चाहिए, तो कुछ ना कुछ वहाँ पहुँच नहीं पाती है, तो उसको हम कहते हैं फ्लक्स लीक हो जाता है। ठीक है, उसके लिए हम क्या करें, इस लॉस को करने के लिए हम करते क्या हैं, सावधान। हम करते क्या हैं कि जो प्राइमरी कॉइल ऐसे लपेटते हैं, ये हमने आयरन कोर लिया, हमने ये प्राइमरी कॉइल लपेटी, इसमें इनपुट करंट देंगे, हम इसी के ऊपर सेकेंडरी लपेट देते हैं, इसको टच नहीं करते हैं। ये प्राइमरी कॉइल लपेटी और उसी के ऊपर सेकेंडरी लपेट दी, तो प्राइमरी के अंदर से मैग्नेटिक लाइंस निकली और बाहर कौन बैठा हुआ है टप्पा लगाए, अब कहें निकलो, हाँ अब बताओ कैसी चाहिए हो, हम तो यहाँ बैठे हैं, तो मजबूरी है, अब जा नहीं पाएंगी, तो पूरी की पूरी उसमें मैग्नेटिक लाइंस गुजर जाती, फिर भी एक आध तो निकली जाती होंगी ना, समझ में बात नहीं आई है। तो ये अपने आप करेंगी कि फ्लक्स लॉस क्या होता है, समझ में आ गया, उसको फ्लक्स लीकेज भी कहते हैं। नहीं बाई चांस तो कुछ भी हो गया, <clears throat> नहीं बाई चांस तो कुछ भी होगा, बाई चांस तो आपके घर में दो सौ बीस भी आती है, ग्यारह हज़ार वोल्ट भी आ जाता है, ठीक, वो तो, वो तो आपका शॉर्ट सर्किट हो गया, उसका काम ही खत्म हो गया, वो transformer काम खत्म हो गया, खराब हो गया transformer. फिर आप फ़ोन करो भैया खराब हो गया, बोले खराब हो गया तो क्या करें, बनेगा जब बनना होगा। ठीक है, ये दूसरा लॉस हुआ जा करके, या यूं कहिए, एक मिनट, आप इसमें साधारण भाषा में coupling should be very ideal, काम खत्म, कोई समझ नहीं पाएगा तुम कह क्या रहे हो। हम सेकेंडरी कॉइल को प्राइमरी कॉइल के ऊपर लपेटते हैं, तो सिंपल सी बात है कि जो मैग्नेटिक लाइंस प्राइमरी से निकलेंगी उसके ऊपर कौन लिपटा हुआ है, सेकेंडरी कॉइल, तो वो उससे गुजरेंगी। तीसरा हुआ जाकर के eddy current loss, eddy current loss मतलब उसके साथ साथ आप उसको ये उसका निवारण भी देंगे आप, एडी करंट। तीसरा है eddy current, eddy current loss.
क्या होता है। <clears throat> देखिए, आपको एडी करंट की डेफिनेशन पढ़ाई गई थी, हम बोले भगवान पूछा है ना हमसे, <laughs> अपने आप बता दे, हे प्रभु, हे हनुमान जी, हे हनुमान जी, हनुमान जी तो गड़बड़ करना दे, आज कौन सा दिन है, शुक्रवार, दुर्गा माता ठीक रहेंगी, हे दुर्गा माता इसके दिमाग में ऐसा दो कि हमसे ना पूछे, आपसे नहीं पूछता मैं ही बता देता हूँ। हमने कहा था किसी भी मेटल को अगर किसी चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड में रखो, <clears throat> किसी भी मेटल को किसी चेंजिंग <clears throat> मैग्नेटिक फील्ड में रखो या किसी मैग्नेटिक फील्ड में मूव कराओ, उसमें मत लिखिए, किसी चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड में रखो या मैग्नेटिक फील्ड में मूव कराओ, तो इस मेटल से गुजरने वाले मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज होगा नहीं समझे? होगा ना, प्रैक्टिकली होगा। और वो यहाँ हो रहा है, यहाँ जो कोर मटेरियल है वो कहाँ रखा हुआ है, चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है, तो उससे मैग्नेटिक फील्ड में चेंज होगा, तो वो मटेरियल क्या करेगा, उसको अपोज करेगा। उसके अपोज करने का तरीका क्या होता है कि जो करंट फ्लो हो रही है उसके अपोजिट करंट फ्लो कराएगा, और अपोजिट करंट फ्लो करने के लिए उसके पास कौन होता है, इलेक्ट्रॉन्स होता है, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, वो सबको ऑर्डर करता है कि सभी लोग शुरू हो जाओ, ये कौन है नालायक मैग्नेटिक फील्ड चेंज कर रहा है, जस्ट अपोजिट मैग्नेटिक फील्ड बनाओ। वो इलेक्ट्रॉन उल्टी डायरेक्शन से फ्लो होना शुरू, शुरू कर देते हैं, यानी आपकी जो करंट फ्लो हो रही है उसके अपोजिट अपने आप एक करंट सेटअप हो जाती है, उसी को कहते हैं एडी करंट। वो एडी करंट यहाँ लॉस हो जाती है। तो उस लॉस से बचने के लिए हम क्या करते हैं, एक पूरी शीट ना लेकर के हम बहुत सारी पतली शीट्स का प्रयोग करते हैं। एक मोटा मेटल नहीं लेंगे, जो आपका कोर मेटल होता है ना, जिसके ऊपर आप कॉइल लपेटते हैं, वो एक मेटल शीट ना लेकर बहुत सारी पत्तियां लेते हैं। बहुत सारी पत्तियां लेने से क्या होता है कि वो एडी करंट लॉस कम हो जाता है। कैसे, अब उसको समझिएगा, समझ में आए तो ठीक, नहीं तो कोई बात नहीं। जो ये आपका एक पत्ती है, ठीक है, आपने इस प्रकार से मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट किया, इसने उसको अपोज करना है। इसका अपोज करने का तरीका क्या है, इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स हैं, उसने अपने इलेक्ट्रॉनों को परमिशन दिया, ऑर्डर किया कि आप एक ऐसा मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करो जो इसको अपोज करे। उन, उन्होंने क्या किया, इस प्रकार से मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट कर दिया, ठीक है। बगल में एक और पत्ती है, आप जरा समझिएगा, इस पत्ती से ये मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हुआ नहीं हुआ, जा रहा था ना, इधर जा रहा था ना मैग्नेटिक फील्ड, और जो इस वाली पत्ती ने क्रिएट किया है वो भी तो इससे पास होगा। अब बताओ ये कंफ्यूज हो गई कि किसको अपोज करना है। भाई जैसे कहे ना कि ये चलो आप इसको मारो, देखो क्या कर रहे हैं, किसको मारें। एक मैग्नेटिक फील्ड इधर की ओर जा रहा है और इस वाली प्लेट ने किधर बनाया है, इधर की ओर, तो किसको अपोज करें, तो नेट मैग्नेटिक फील्ड को अपोज करेगा। मान ले इधर आपका पाँच वेबर पर मीटर स्क्वायर था, इसने इधर जो क्रिएट किया पाँच नहीं क्रिएट कर पाया, दो तीन क्रिएट कर पाया, तो नेट बचा उसको माइनस कर दो, तो उतना उसको चेंज करेगा। तो ये भी एक मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा, नहीं बनाएगा। बगल में पत्ती है, उसके पास तीन मैग्नेटिक फील्ड है, किसको अपोज करे? तो इस प्रकार से ये अपोजिशन कैसा हो जाता है, कम हो जाता है। समझ में बात नहीं आई है? तो हम एक मेटल ना लेकर के, एक मेटल शीट ना लेकर के हम क्या करते हैं, बहुत सारी पत्तियाँ लेते हैं। कभी आपने अगर transformer देखा हो, छोटे छोटे बिकते हैं उसमें, वो लगाते हैं अपरेटस में, तो एक छोटा सा बहुत सारी पत्तियाँ होंगी, उसके ऊपर जो है वाइंडिंग लपटी होती है। तो पत्तियाँ लगाने का कारण यही होता है कि ये एडी करंट लॉस को कम कर देता है। समझ में आई बात? अगला है hysteresis loss, hysteresis loss, H Y S T E R E S I S, H Y S T E R E S I S, hysteresis loss. क्या होता है? आपको याद होगा हमने एक मटेरियल को एक मैग्नेटिक फील्ड में रखा था और उस मैग्नेटिक फील्ड ने उस मटेरियल को मैग्नेटाइज किया था। हमने एक ग्राफ बताया था एच और आई के बीच में, ना मालूम हो तो पढ़ लीजिएगा इसको पहले। हमने एच बढ़ाया था तो आई बढ़ा था, याद है ना? तो ऐसे बढ़ा था ये, पहले ऐसे बढ़ता बढ़ता गया और फिर एक फिक्स हो गया था। मान लिया वो मटेरियल में एक हज़ार एटम्स थे, तो जब हमने मैग्नेटिक फील्ड लगाया तो एक हज़ार एटम धीरे धीरे मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन में चलने लगे, और जब एक हज़ार पूरे चल लिए तो उसको कहते हैं सेचुरेशन हो गया, संतृप्त अवस्था हो गई। अब हमने जब मैग्नेटिक फील्ड कम किया तो ये वापस इसी रास्ते से नहीं लौटे, दूसरी रास्ते से लौट के आए। रिटेंटिविटी, कोअर्सिविटी याद है ना? तो अब जब हमने एच जीरो कर दिया, यानी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड जीरो कर दिया, अभी भी मटेरियल में मैग्नेटिक फील्ड बचा हुआ है। अब आपको अगर और रिवर्स करना है तो रिवर्स डायरेक्शन में आप करिए, तो इस प्रकार से आपको एक लूप बना था, याद है ना? याद है ना? ये है हिस्टेरिसिस लॉस। तो यहाँ पर वो गड़बड़ होता है ना, क्या होता है, आपने मैग्नेटिक फील्ड, आपने करंट फ्लो कराई कॉइल में, कॉइल ने मैग्नेटिक फील्ड बनाया, वो मैग्नेटिक फील्ड जो कोर मटेरियल था ना फेरोमैग्नेटिक, उसको मैग्नेटाइज किया, उसने क्या किया, उसी मैग्नेट को कहाँ भेज दिया, सेकेंडरी कॉइल में। सेकेंडरी कॉइल ने उस मैग्नेटिक फील्ड को सेंस किया और उसमें एक ईएमएफ क्रिएट हो गया, वो हमको मिल रहा है। अब यहाँ करंट जीरो हो जानी है, यहाँ करंट जीरो हो जानी है, तो नियमतः वहाँ भी करंट जीरो हो जानी चाहिए। जैसे ही कॉइल में करंट जीरो हो वैसे ही मैग्नेटिक फील्ड कैसा होना चाहिए, जीरो। लेकिन करंट के जीरो करने से कॉइल का मैग्नेटिक फील्ड तो जीरो हो जाता है, लेकिन जो मटेरियल है ना, जो फेरो मटेरियल है जिसके ऊपर वो कॉइल लिपटी थी ना, उसका मैग्नेटिक फील्ड जीरो नहीं होता है। उसमें दो चार ऐसे एटम्स होते हैं जो लगातार उसी डायरेक्शन में जाते रहते हैं। तो हमको रिवर्स जब करंट हम लगाते हैं तो पहले तो वो वाला जो मटेरियल डीमैग्नेटाइज हो, फिर वो दोबारा मैग्नेटाइज हो, तो इस प्रकार से एनर्जी का लॉस होता है। तो इसको, इसके लिए हम क्या करें, हम एक ऐसा मटेरियल यूज़ करें जिसमें डीमैग्नेटाइजेशन, रीमैग्नेटाइजेशन, मैग्नेटाइजेशन, तीन बातें हैं। एक मैग्नेटाइजेशन हो रहा है, एक वो डीमैग्नेटाइज होता है, एक दोबारा मैग्नेटाइज होता है, वो जल्दी जल्दी हो। तो उसके लिए हम कॉपर इस्तेमाल करते हैं। कॉपर में ये लूप बहुत पतला बनता है। आपको याद होगा हमने बताया था जितना पतला लूप होता है उतना ही एनर्जी लॉस कम होती है। तो ये आपका हिस्टेरिसिस लॉस है। एक हमिंग लॉस है। आपने देखा होगा Transformer के उससे एक आवाज़ आती है, हर बुक में नहीं लिखा होता है, इसको हमिंग लॉस कहते हैं। Transformer में एक आवाज़ होती रहती है, होती रहती है ना, भंवरे की तरह बोलता रहता है। हाँ, ब-, सुना ही नहीं है वो, नहीं भंवरे ने खिलाया फूल फूल को ले गया, वो गाना नहीं है, भंवरे की तरह नहीं होता है। उसके बगल में एक हम्म, आवाज़ होती है ना। होता क्या, देखिए ध्यान से, होता क्या है, ये कॉइल होती है, ठीक है, जब मैग्नेटाइजेशन होता है तो मैग्नेट क्या करता है, ये, ये मैग्नेटिक लाइन दूसरे कॉइल से गुजरती है तो कॉइल थोड़ा लंबी होती है, फिर कम होती है, तो कॉइल की लंबाई कम ज़्यादा होती रहती है, ठीक है। तो इस कॉइल की ल-, शॉर्ट होना, बड़ा होना, इतनी लंबी नहीं होगी, अब कॉइल निकल गई transformer बाहर, ओले ओले देखो कॉइल बाहर निकली आ रही है, फिर उसके अंदर घुस गई जाकर के, इतना नहीं होता, हल्का फुल्का होता है। तो वो आवाज़ उससे होती है, इसको हमिंग लॉस कहते हैं, ठीक है। तो इस लॉस को फिलहाल हम कम नहीं कर सकते हैं। तो वही कहा गया था transformer वर्क्स इट कोर जो उसकी होती है, जो कोर होती है वो लेंथेंड होती है, शॉर्टेंड होती है। During the each cycle of the alternating voltage this phenomena is called magnetostriction कहते हैं। इसे हमिंग साउंड होती है। अब साउंड होने के लिए एनर्जी चाहिए, वो एनर्जी कहाँ से आएगी? उसी इलेक्ट्रिसिटी से, तो वो एनर्जी भी लॉस हो जाती है, ठीक है। तो अब हम लोग करते क्या है, गवर्नमेंट ने कहा भाई बड़ी चोरी होती है बिजली विभाग की, तो हम उसको एनर्जी लॉस में दिखा देते हैं, भाई ये एनर्जी लॉस हो गई। अब 100 यूनिट आई, हमने पता चला लॉस कितनी हुई 20 यूनिट, यूज कितनी हुई 80 यूनिट, चोरी हो गई 40 यूनिट, पैसा कितने का है 40 यूनिट, तो ये लॉस कितना दिखा दिया 60 यूनिट। तो बता दिया भाई 60 यूनिट लॉस हो गई। अब वो 60 यूनिट जो लॉस हुई है, उस लॉस का जो गेन जिसको भी हुआ हो वो गेन वाला जाने। तो इस प्रकार से ये है transformer की पूरा पैतृक खानदान। Have you got it? समझ में आया नहीं आया? तो इसमें पहले आप लिखेंगे transformer क्या होता है, लिखेंगे मतलब लिखेंगे, उसमें वाइट, अ, हाईलाइटर से ना हाईलाइट करना। फिर इसका Principle क्या है, इसकी वर्किंग क्या है, इसका कंस्ट्रक्शन जैसे है, ठीक है, इसकी Demerits क्या है। और Demerits पर शॉर्ट क्वेश्चन बहुत बनते हैं, बहुत आते हैं कि भाई स्टेप अप में कौन सी कॉइल को मोटा बनाते हैं, पतला करते हैं, क्यों मोटा बनाते हैं, रेजिस्टेंस कम करने के लिए, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर करंट कम होती है, ऑलरेडी करंट कम होती है, ठीक है, सॉरी करंट ज़्यादा होती है, तो करंट ज़्यादा होती है तो रेजिस्टेंस को कम करने के लिए हमको उसको मोटा बनाना पड़ता है। तो ये कुछ कहानियाँ हैं, शॉर्ट क्वेश्चन बहुत आते हैं। जय हो transformer महाराज की जय, कर लीजिएगा, जाओ, ठीक है। एक मिनट, जो आप हमें लिखा नहीं, हमिंग वाला बता रहे हैं ना भाई, समझिएगा। जब आपने कॉइल में करंट फ्लो करी तो वो करंट क्या करती है, वो जो कोर मटेरियल है उसके एटम्स को क्या करती है, सब लोग एक लाइन से खड़े हो जाओ, चलो आप खड़े हो, खड़े हो। तो जब आपको लाइन से खड़ा किया जाता है प्रेयर में तो क्या करते हैं, अरे धक्का मत मारना, तो थोड़ा सा आप दूर दूर खड़े हो जाते हो ना, तो वो दूर दूर चले गए, तो एटम्स दूर दूर चले गए, मतलब क्या होता है, अगर एटम दूर दूर हो गए, ये मेटल है, इसमें एटम्स पास जा रहे हैं, अब थोड़ा दूर दूर कर दो इनको, एक फोर्स लगा दो, मैग्नेटिक फोर्स, तो थोड़ा सा इसकी लेंथ बढ़ जाएगी। इसके बाद अच्छा फिर चलो ऐसे एज it is जैसे थे, तो फिर वो थोड़ा श्रिंक हो जाती है। तो ये जो मटेरियल होता है वो कम ज़्यादा होता है, मटेरियल होता है, सॉरी उल्टा कॉइल बोल गए, मटेरियल कम ज़्यादा होता है, तो उस कम ज़्यादा होने की वजह से हमिंग साउंड होती है, ठीक है। अब इसमें ज़्यादा लॉस ना हो उसके लिए क्या करते हैं, इस पूरे कोर मटेरियल को उठा के हम एक तेल में डाल देते हैं। Transformer के अंदर एक, एक बक्सा होता है, उस बक्से के अंदर रख देते हैं उसको और उसके अंदर तेल भर देते हैं। तेल से फ़ायदा ये होता है कि जो मैग्नेटिक लाइंस का एक तो इधर उधर एयर नहीं होती है, एयर हट जाती है, उस तेल में उसको रख देते हैं। अब जब वर्क होता है तेल गर्म हो जाता है, उस तेल को क्या करते हैं, देखा होगा Transformer बाहर ऐसे बहुत सारी पाइप्स निकली होती हैं, उसमें तेल फ्लो होता रहता है, वो पाइप संपर्क में रहती है एटमॉस्फेयर के। ये मान के चलते हैं कि एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर Transformer से कम होगा, तो धीरे धीरे हीट जो है वो लॉस होती है, रेडिएशन से बाहर निकलती रहती है, तो Transformer थोड़ा सा ठंडा रहता है। अब चूँकि हमारे यहाँ का टेम्परेचर चालीस बयालीस पैंतालीस हो जाता है, तो कभी-कभी बहुत ज़्यादा हीट हो जाता है, तो Transformer में ठंडे पानी का बौछार करके तो ठंडा भी किया जाता है। जो पावर हाउस होता है वह ठंडा करना पड़ता है, बहुत बहुत हीट हो जाता है, गल जाएगा भाई, ठीक है, हैं, हाँ ठीक।